Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस video में भी हम लोग अपना Deep Learning playlist continue करेंगे। हम लोग Deep Learning में ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स पढ़ रहे हैं। हमने लास्ट video में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर किया, Exponentially Moving Average का। आ, इस video से हम लोग हमारे सारे ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स एक एक करके स्टार्ट करेंगे। जो पहला ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक हम पढ़ेंगे उसका नाम है SGD with momentum. It is a very very important optimization technique because खुद ये न्यूरल नेटवर्क का ट्रेनिंग तो स्पीड अप करता ही है, साथ ही साथ ये जो कॉन्सेप्ट है मोमेंटम का, ये आप और आगे की ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स में भी देखोगे, तो उस हिसाब से ये टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब ये पूरा video मैंने किस तरीके से बनाया उसके बारे में मैं आपको एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। आ, मैंने सारा का सारा बेसिक्स कवर करने की कोशिश की है, आ, सारा का सारा मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन आपके सामने रखा है, और उससे भी ज़्यादा मैंने कोशिश की है कि आपके सामने ढेर सारे एनिमेशंस और विजुअलाइजेशन लेकर के आऊँ, because I feel कि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट टॉपिक है और लोग मोस्टली मैथमेटिक्स तो समझ जाते हैं, बट जो इंट्यूशन पार्ट है एल्गोरिदम्स का वो नहीं समझ पाते। उसके लिए मैंने क्या किया है कि मैंने खूब सारे एनिमेशंस और विजुअलाइजेशंस इस video में ऐड किए हैं। तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब the channel, और अगर आपको video अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना, ठीक है। चलो let's start the video. अब ये video स्टार्ट करने के पहले मैं थोड़े बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, because इस video में बहुत सारा आपको कॉन्सेप्चुअल चीज़ें दिखाई देंगी और अगर आपका बेसिस क्लियर नहीं है तो फिर आप ये video पूरी तरीके से समझ नहीं पाओगे। अब अलग-अलग बेसिक चीज़ों में सबसे पहली चीज़ जो मेरे को डिस्कस करनी है आपके साथ वो है अलग-अलग टाइप के ग्राफ्स जो इस video में आपको दिखाई देंगे। तो आपको एक आइडिया पहले से होना चाहिए कि ये अलग-अलग ग्राफ्स क्या रिप्रेजेंट करते हैं। प्रिसाइजली तीन अलग ग्राफ्स आपको दिखाई देंगे इस video में और अगले कुछ वीडियोस में, तो पहले से आपको पता होना चाहिए तीनों ग्राफ्स क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो तीन ग्राफ्स हैं यहाँ पे। This is a two D graph, first one, this is a three D graph, और इसको बोलते हैं कॉन्टूर प्लॉट। अब एक बार समझने की कोशिश करते हैं कि ये तीनों ग्राफ्स क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब ये तीनों ग्राफ्स का अंडरलाइंग मीनिंग समझने के लिए एक बार वापस पीछे जाते हैं और समझते हैं कि Deep Learning में होता क्या है। इन समरी, Deep Learning में आपके पास एक न्यूरल नेटवर्क होता है और कोई एक रिग्रेशन या क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम होता है। मान लो एक रिग्रेशन प्रॉब्लम है जहाँ पे आपके पास तीन इनपुट कॉलम्स हैं और आप उससे कुछ आउटपुट को प्रिडिक्ट कर रहे हो, ठीक है। अब आउटपुट सही है या नहीं ये पता करने का तरीका होता है लॉस फंक्शन।
लॉस फंक्शन क्या करता है? Loss function is basically a mathematical function जिसका काम है आपके प्रिडिक्शन और जो एक्चुअल आउटपुट वैल्यू है इनके बीच में एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप स्टैब्लिश करना। जैसे कि एक लॉस फंक्शन होता है y minus Y hat का होल स्क्वायर, जिसको आप मीन स्क्वायर्ड एरर बोलते हो, ठीक है। तो अब यहाँ पे पूरा फंडा समझो। आप इनपुट भेजते हो, y hat calculate करते हो और फिर इस y hat से आप लॉस कैलकुलेट करते हो। अगर लॉस बहुत ज़्यादा है, इसका मतलब आपका न्यूरल नेटवर्क ख़राब परफॉर्म कर रहा है, तो उसको इम्प्रूव करने का तरीका है कि आप ये जो वेट्स हैं और ये जो बायसेस हैं इनके वैल्यू को आप चेंज करते हो, और इनके वैल्यू को चेंज करने से वाई हैट चेंज होता है, वाई हैट को चेंज होने से फिर से एल चेंज होता है, ठीक है। तो इन अ वे आप बोल सकते हो कि ये जो आपका लॉस है ये एक्चुअली एक फंक्शन होता है आपके वेट्स और आपके बायसेस का, ठीक है। तो अगर आप चाहो, जैसे, जैसे कि मैथ्स में अगर आपने ये लिखा है कि y is equal to f of x, तो आप ये ग्राफ प्लॉट कर सकते हो, x को चेंज करने से y में क्या चेंजेस आएंगे। सिमिलरली अगर आप चाहो तो आप ये जो फंक्शन है लॉस फंक्शन, इसका भी ग्राफ प्लॉट कर सकते हो with respect to all of these parameters. The only problem is हम ह्यूमंस हाईएस्ट थ्री डी में ही देख सकते हैं, बट यहाँ पे मान लो अगर आपके पास 15 वेट्स हैं और 10 बायसेस हैं, तो ये 25 डायमेंशनल ग्राफ बन जाएगा जो आप देख नहीं सकते। तो अगर हम ये मान लें थोड़ी देर के लिए कि हमारे पास एक ऐसा न्यूरल नेटवर्क है जिसमें सिर्फ एक ही नोड है और उसमें कोई बायस नहीं है, सिर्फ एक वेट है जो कि हमें एक आउटपुट दे रहा है और यहाँ से मुझे इनपुट मिल रहा है, तो नाउ यहाँ पे जो लॉस फंक्शन होगा वो एक फंक्शन होगा सिर्फ डब्लू का, और उसको आप इस तरीके से प्लॉट कर सकते हो। मतलब डब्लू में चेंज होने से एल में क्या चेंजेस होंगे। ये जो ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है ये एग्जैक्टली यही है। जब आप अपने लॉस फंक्शन को प्लॉट करते हो अपने किसी एक सिंगल पैरामीटर के अगेंस्ट, तो आपको ऐसा ग्राफ दिखाई देगा, ठीक है। एक इनपुट और एक आउटपुट, मतलब टू डी ग्राफ। अब मान लो कि आपके पास ये जो न्यूरॉन है इसमें बायस भी है, तो अब आपके पास दो पैरामीटर्स हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे loss is a function of W and B, तो फिर ये जो ग्राफ प्लॉट होगा ये थ्री डी में प्लॉट होगा और वो ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आ रहा है। हम तीन पैरामीटर्स को प्लॉट नहीं कर सकते because वो graph three plus one four D हो जाएगा, which we can not imagine, ठीक है। तो going forward in this entire video मैं आपको या तो एक सिंगल पैरामीटर के अगेंस्ट लॉस प्लॉट करके दिखाऊंगा या फिर दो पैरामीटर्स के अगेंस्ट लॉस को प्लॉट करके दिखाऊंगा, ठीक है। ये दोनों ग्राफ्स आपको देखने को मिलेंगे। अब सवाल आता है कि ये तीसरा ग्राफ क्या है।
तो बस ये तीसरा ग्राफ बहुत सिंपल है, ये इस ग्राफ का टू डी में प्रोजेक्शन है। मतलब आप अगर यहाँ से देखो, ऊपर से टॉप व्यू लो, तो आप एक्चुअली इस ग्राफ को ऐसे प्लॉट कर सकते हो ज़मीन पे। मतलब अलग-अलग बी और ए की वैल्यू के लिए लॉस की वैल्यू, अ, ऐसे दिखाई दे रही है, ठीक है। इट्स एज इफ आपने कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स ड्रॉ कर लिए इस कर्व के ऊपर, लाइक दिस, ठीक है, और उसको आपने नीचे ज़मीन पे प्रोजेक्ट कर दिया। यही होता है कॉन्टूर प्लॉट, ठीक है। इस थ्री डी ग्राफ को टू डी में देखने का तरीका होता है, ठीक है। तो कॉन्टूर प्लॉट को थोड़ा सा इमेजिन कर पाना या समझ पाना मुश्किल होता है, तो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिखा देता हूँ जिससे आपके दिमाग में थोड़ा एक क्लियर पिक्चर बन जाए कि अगर आपको ये ग्राफ दिखाया जाए तो आप उससे कॉन्टूर बना पाओ, या फिर आपको कॉन्टूर दिखाया जाए तो आप उससे थ्री डी इमेजिन कर पाओ।
तो गाइज मैंने गूगल पे कुछ सर्चेस किए हैं और उसके हिसाब से मुझे कुछ इमेजेस मिले हैं, उन इमेजेस के थ्रू ही मैं आपको वो एग्जांपल्स दिखाऊंगा। अ, मेरा एक सजेशन बस ये रहेगा कि एक इंट्यूशन डेवलप कर लो, एक बार इंट्यूशन डेवलप हो गया तो फिर कॉन्टूर प्लॉट समझने में आसानी हो जाती है, ठीक है। ऑल्सो, अ, जो आप थ्री डी को टू डी में कन्वर्ट कर रहे हो तो आप बेसिकली एक डायमेंशन का इंफॉर्मेशन लूज कर रहे हो, तो वो जो इंफॉर्मेशन लूज होता है वो कलर के थ्रू रिप्रेजेंट होता है कॉन्टूर प्लॉट में। सो यहाँ पर आप देख सकते हो कि देर आर फोर मैक्सिमाज, ठीक है, उठा हुआ सरफेस, तो वहां पे उसको कैसे दिखाया जा रहा है, यूजिंग येलो कलर, ठीक है। येलो कलर मतलब ये जो ये वाला सर्किल है, सबसे अंदर वाला सर्किल, वो थोड़ा उठा हुआ है और जितना पर्पल शेड है वो उतना डाउन है। तो ये कलर आपको बता रहा है हाइट, जो थर्ड डायमेंशन है, ठीक है। तो ये एक एग्जाम्पल हुआ। You can see this one, यहाँ पर एक शीट की तरह आप इमेजिन कर सकते हो जो ऊपर से नीचे आ रहा है और बीच में एक गड्ढा है, ठीक है। तो उसका representation you can see on the bottom, contour plot उसका ऐसा है, ब्लू कलर रिप्रेजेंट्स, uh, गड्ढा, लोअर एल्टीट्यूड, और brown colour represents higher altitude, uh, altitude, ठीक है। <clears throat> ये भी सिमिलर ही है, यहाँ पे बीच में एक फ्लैट लोअर सरफेस है जो रिप्रेजेंट हो रहा है ये नीचे इस एक्लिप्स से। नेक्स्ट वन इज दिस, इस तरह के सरफेस को सैडल पॉइंट बोला जाता है, हम लोग थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे, बट यू कैन सी, uh, नीचे कॉन्टूर प्लॉट कैसा आ रहा है, uh, दो साइड में उठा हुआ है तो वो ऑरेंज कलर से रिप्रेजेंट हो रहा है, और दो साइड में एकदम बैठा हुआ है नीचे है वो ब्लू कलर से रिप्रेजेंट हो रहा है, और बीच में there is a flat surface. तो जहां भी फ्लैट सरफेस होगा ना तो वहां पे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स एक दूसरे से दूर होंगे, ये आपको याद रखना है, आ, क्योंकि ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स रिप्रेजेंट करते हैं सेम एल्टीट्यूड। तो जहां पे फ्लैट है वहां पे सबका सेम ही एल्टीट्यूड है, इसलिए एक से ज्यादा कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स की जरूरत नहीं पड़ रही, ठीक है।
Similarly you can see ये एक शीट है जो बेंड किया हुआ है एक तरफ और वो आप ऐसे दिखाई दे रहा है, ठीक है। Red side represents higher altitude, blue side represents एकदम लोअर एल्टीट्यूड। Uh, ये भी इंटरेस्टिंग है। Yellow colour represents higher altitude, blue colour represents lower altitude. तो अगर आप इस थ्री डी सरफेस को हटा दो और सिर्फ कॉन्ट्यूर को देखो तो आपको कुछ ऐसा कॉन्ट्यूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो this is one more. This is again a saddle point जहां पर दो साइड से सरफेस उठ रहा है, दो साइड से सरफेस बैठ रहा है, ठीक है। ये actually x square minus y square का ऐसा कर्व होता है। So you can see blue colour represents minima and orange colour represents maxima. बीच में ये सैडल पॉइंट है जहाँ पे आपके सारे जो कॉन्सेंट्रिक लाइंस हैं या जो भी कर्व्स हैं वो एक दूसरे से थोड़े दूर हैं, जो कि ये बता रहे हैं कि बहुत दूर तक आपका value is very same. Again similar है, uh, उठा हुआ पॉइंट ऑरेंज है, नीचे बैठा हुआ आपका ब्लू है। लास्ट दो देखते हैं। Again this one whitish shade बता रहा है उठा हुआ और डार्क ब्राउन ऑरेंज शेड बता रहा है बैठा हुआ।
ग्राफ्स तो आपने समझ लिए। अब एक कॉन्सेप्ट और आपको पता होना चाहिए इस वीडियो में अंदर जाने के पहले, और वो कॉन्सेप्ट है convex versus non convex optimization. Although इसके ऊपर मैंने एक पूरा वीडियो बना रखा है, बट मैं आपको जल्दी से समझा देता हूँ कि जब आप Deep Learning में काम कर रहे होते हो और आप जब कॉम्प्लेक्स न्यूरल नेटवर्क आर्किटेक्चर्स बना रहे होते हो तो आपका जो लॉस फंक्शन का जो ग्राफ होता है वो इतना सिंपल सा नहीं होता, वो थोड़ा सा कुछ कॉम्प्लेक्स टाइप का होता है, ठीक है। वही यहाँ पर दिखाया जा रहा है। In the first diagram you can see हम वो वाला ग्राफ यूज़ कर रहे हैं जहाँ जहाँ हम लॉस को सिर्फ एक पैरामीटर के अगेंस्ट प्लॉट कर रहे हैं, एंड you can see आपको कुछ इस तरह के लॉस फंक्शंस दिखाई देंगे Deep Learning में, ठीक है। uh, इसी का थ्री डी वर्जन यहाँ पर है। ये हुआ एक बहुत ही simple loss function convex optimization problem, और ये हुआ एक नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम। अब अगर आपको कॉन्वेक्स वर्सेस नॉन कॉन्वेक्स का डिफरेंस समझना है तो मैं एक वीडियो लिंक कर दूंगा, आप वो जाके देख सकते हो। अब क्वेश्चन ये आता है कि नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन वैसे तो देख के भी समझ में आ रहा है कि ज़्यादा डिफिकल्ट होगा यहाँ पर सही सोल्यूशन तक पहुँचना। बाय the way सही सोल्यूशन का मतलब ये है कि ये आपका पैरामीटर है, ये आपका लॉस है और आपका ग्राफ कुछ ऐसा है। आपको लॉस का ऐसा वैल्यू निकालना है जिसके लिए I am sorry, आपको वेट एज इन डब्लू का ऐसा वैल्यू निकालना है जिसके लिए लॉस का वैल्यू मिनिमम हो। बेसिकली आपको इस कर्व के मिनिमा तक ट्रैवर्स करना होता है। ये कॉन्सेप्ट हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। आपको यहाँ तक पहुँचना है या यहाँ तक पहुँचना है, कर्व के मिनिमा तक पहुँचना है। अब अगर आप नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम में हो तो मिनिमा तक पहुंचना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है और उसके तीन रीजंस होते हैं प्राइमरीली। पहला रीज़न होता है लोकल मिनिमा, दूसरा रीज़न होता है सैडल पॉइंट, और तीसरा होता है हाई कर्वेचर। इन तीनों को मैं एक बार आपको विजुलाइज करके दिखाता हूँ। लोकल मिनिमा मतलब एक ऐसी जगह जहाँ पे स्लोप इज़ ज़ीरो, हम यहीं पर आके रुकते हैं। अब प्रॉब्लम क्या है कि मान लो आप रैंडमली अपने वेट्स को यहाँ से आपने इनिशियलाइज किया, तो ऑब्वियसली आप जंप लेते लेते इस मिनिमा पे आके रुक जाओगे, आप कभी भी यहाँ नहीं पहुँच पाओगे। मतलब आपको एक सब पार सोल्यूशन मिलेगा जिससे रिजल्ट्स उतने अच्छे नहीं आते, ठीक है ना। तो लोकल मिनिमा थ्री डी में अगर आप समझना चाहो तो आप ऐसे सोचो कि आप यहाँ इस गड्ढे में फंस गए, जबकि आपको पहुँचना यहाँ पे था, because आपने यहाँ से स्टार्ट किया। हो सकता है आप यहाँ से स्टार्ट करते तो सीधे यहाँ पहुँच जाते, बट सिंस आपने यहाँ से स्टार्ट किया रैंडमली, आप यहाँ पे आके फंस गए। तो लोकल मिनिमा आपको सब ऑप्टिमम सोल्यूशन देता है और आप उसमें फंस के रह जाते हो। This is the first problem with non convex optimization. The second problem is saddle point. So saddle point एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे एक डायरेक्शन में आपका जो सरफेस है वो उठ रहा होता है और दूसरे डायरेक्शन में बैठ रहा होता है, नीचे जा रहा होता है। जैसे यहाँ पर देखो, ये जो एरिया है ना, ये जो एरिया है, इन दोनों हाइट्स के बीच में ये जो एरिया है, this is a saddle point, ठीक है। अब सैडल पॉइंट का प्रॉब्लम क्या होता है कि बहुत दूर तक आपको फ्लैट सरफेस दिखाई देता है, मतलब कुछ ऐसा होता है सैडल पॉइंट, एक तरफ ऐसे उठ रहा है और दूसरी तरफ ऐसे बैठ रहा है, तो बहुत दूर तक ना स्लोप बहुत ग्रेजुअली चेंज होता है। तो उसकी वजह से क्या होता है, सिंस हमारा पूरा का पूरा नेविगेशन स्लोप के बेसिस पे ही है, सो अगर आपका स्लोप बहुत ग्रेजुअली चेंज होगा तो आपका स्पीड भी बहुत कम हो जाता है और आपका ट्रेनिंग बहुत स्लो हो जाता है। जैसे कि ये पॉइंट देखो, अगर आप यहाँ पे आ गए ना तो यहाँ से यहाँ पहुँचने में आपको बहुत टाइम लग जाएगा, because आप इस जगह पे बहुत टाइम स्पेंड करोगे, because slope बहुत कम है, आप आगे बहुत धीरे धीरे बढ़ते हो, ठीक है। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे फंस गए तो भी आप सेम ही प्रॉब्लम फेस करोगे। तो नॉन कॉन्वेक्स में आपको सैडल पॉइंट भी मिल सकता है। And the last problem is high curvature. Curvature क्या होता है समझो, यहाँ पे आप दो सर्कल्स ड्रॉ कर पा रहे हो, तो जिसका रेडियस बड़ा है उसका कर्वेचर छोटा है, और जिसका रेडियस बड़ा है, सॉरी जिसका रेडियस छोटा है उसका कर्वेचर बड़ा है। तो ये जो है ना, ये जो कर्व है इसका कर्वेचर बहुत बड़ा है, तो ये जो कर्वेचर होता है इसको भी ट्रैवर्स कर पाना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, और ये कर्वेचर आपको बहुत हाई दिखाई देगा इन नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन। तो ये तीनों प्रॉब्लम्स की वजह से आपको ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स लगाने पड़ते हैं। आपका जो वनीला gradient descent है या stochastic gradient descent है वो इन तीनों प्रॉब्लम्स को उतने अच्छे से नेविगेट नहीं करता, जिसकी वजह से या तो ट्रेनिंग ख़राब होती है as in sub optimum solution मिलता है, या फिर आपका ट्रेनिंग बहुत स्लो होता है। तो एक बार मैं आपको दिखाऊंगा अब कि आप का जो वनीला gradient descent है या फिर आपका stochastic gradient descent है वो किस तरीके से नेविगेट करता है लॉस के कर्व को, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से ऑप्टिमाइजेशन लगा करके इम्प्रूवमेंट ला सकते हो।
सो, अभी मैं जो आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये हमने जो तीन एल्गोरिदम्स अभी तक पढ़े हैं उनका एक डेमोन्स्ट्रेशन है, batch gradient descent, stochastic gradient descent और mini-batch gradient descent. और ये जो तीनों विजुअलाइजेशंस मैं आपको दिखा रहा हूँ ये कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम के ऊपर है, मतलब बहुत ही सिंपल आपका लॉस फंक्शन का कर्व है। You can see it's a three D parabola. So सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ बैच gradient descent, जहां पर आप अपने वेट्स का जो वैल्यू है वो अपडेट करते हो जब आप एक बार पूरा डेटा देख लेते हो। सो you can see ये कुछ इस तरीके से स्मूथली मिनिमा तक पहुंचता है, ठीक है। शुरू में लंबे जंप्स ले रहा है और जैसे जैसे मिनिमा के पास पहुंच रहा है थोड़ा सा छोटे छोटे जंप्स लेने लगता है। नेक्स्ट मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ stochastic gradient descent, जहां पर आप अपने वेट्स को अपडेट करते हो after seeing just one row of data, मतलब बहुत ही आ, कम डेटा के ऊपर आप ट्रस्ट करके वेट्स में चेंजेस कर रहे हो, जिसकी वजह से थोड़ा सा इसका जो ग्राफ है वो इराटिक होता है, स्पाइकी होता है। You can see, एक बार फिर से देखो, शुरू में you can see ऊपर नीचे हो रहा है, कर्व को भी छोड़ रहा है, बट इवेंचुअली सही तक, सही जगह तक पहुंच रहा है। और इन दोनों के बीच की चीज होती है mini-batch gradient descent, जहां पर आप एक बैच ऑफ डेटा को देखने के बाद अपने वेट्स को अपडेट करते हो। एंड you can see ये थोड़ा सा स्टोकास्टिक और बैच के बीच का एल्गोरिदम है, स्पाइकी है बट थोड़ा स्मूथ भी है।
अब यहाँ से हम लोग अपना आज का ये जो वीडियो का टॉपिक है वो स्टार्ट करेंगे, मोमेंटम ऑप्टिमाइजेशन। ठीक है, सो मोमेंटम क्या होता है ये जानने के पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है मोमेंटम। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था कि न्यूरल नेटवर्क में आपको देखने को मिलता है नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन।
जिसका मतलब सिंपल वर्ड्स में ये है कि आपका जो लॉस फंक्शन का जो पूरा का पूरा कर्व है वो बहुत कॉम्प्लेक्स होता है और उस कॉम्प्लेक्सिटी की वजह से दो तीन प्रॉब्लम्स आती हैं। पहला प्रॉब्लम जो आता है वो आता है हाई कर्वेचर का, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया। दूसरा जो प्रॉब्लम आता है वो आता है कंसिस्टेंट ग्रेडियंट्स का। कंसिस्टेंट ग्रेडियंट मतलब आपका जो स्लोप है वो कुछ इस तरीके से चेंज होता है बहुत स्लोली। तो इसमें जो आपका नॉर्मल gradient descent एल्गोरिदम्स हैं वो फंस के स्लो हो जाते हैं, क्योंकि आपका जो अपडेट होता है वो स्लोप के बेसिस पे होता है और सिंस स्लोप बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हो रहा है तो अपडेट भी बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा है, बेसिकली आपका एल्गोरिदम स्लो हो गया। And the third one is noisy gradient. Noisy gradient का मतलब है कि आपका जो ग्रेडियंट है वो कुछ नॉइज़ है उसमें, मतलब बहुत फ्लक्चुएट कर रहा है, जिसकी वजह से आपको लोकल मिनिमा फेस करना पड़ता है और कई बार आप फंस के रह जाते हो लोकल मिनिमा में और आपको सब ऑप्टिमम सॉल्यूशन से काम चलाना पड़ता है, विच इज़ नॉट गुड. तो हम अभी जो मोमेंटम टेक्निक पढ़ने जा रहे हैं वो इन तीनों ही प्रॉब्लम्स को नेविगेट कर पाता है, ठीक है। अ, अगर स्लोप बहुत कम है तो भी वो स्पीड में, अ, आगे बढ़ पाता है, अगर लोकल मिनिमा है तो ये उससे बाहर निकलने की कैपेबिलिटी रखता है और ये हाई कर्वेचर वाले लॉस फंक्शन को भी ईजिली नेविगेट कर सकता है। तो अगर कोई आपसे पूछ ले कि मोमेंटम क्यों यूज़ करना चाहिए, momentum as an optimization technique क्यों यूज़ करना चाहिए, आप उसको ये तीन सिनेरियोज बता सकते हो जहाँ पे मोमेंटम अच्छा परफॉर्म करता है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई क्यों यूज़ करना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो मोमेंटम ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक है वो होता क्या है, किस प्रिंसिपल पे बेस्ड है और उसके पीछे का मैथमेटिक्स क्या है। सो, मैं आपको मोमेंटम ऑप्टिमाइजेशन का जो कोर प्रिंसिपल है उसका आपको एक इंट्यूशन देता हूँ। दो तरह का इंट्यूशन मैं आपको दूंगा, एक बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल और एक फिजिक्स बेस्ड एग्जाम्पल। सो, एक कॉमन एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ कि मोमेंटम ऑप्टिमाइजेशन एग्जैक्टली काम कैसे करता है। सो, मान लो आप एक कार में पॉइंट ए से स्टार्ट करके पॉइंट बी पे जा रहे हो और आपको रास्ता नहीं पता बी तक पहुंचने का, तो ऑब्वियसली आप क्या करोगे, रुक रुक के लोगों से पूछोगे कि बी कहाँ पर है। अब मान लो आपने चार जगहों पे पूछा इस बीच में, चार अलग अलग लोगों, लोगों से कि बी कहाँ पर है और सभी ने आपको इस तरफ पॉइंट किया। तो सोच के देखो, जब चार लोग आपको बोल रहे हैं कि इस डायरेक्शन में बी है तो फिर ऑटोमेटिकली आपको एक कॉन्फिडेंस आता है और आप ज़्यादा स्पीड पकड़ के इस डायरेक्शन में मूव करोगे। वही अगर दो लोगों ने बोला होता कि आगे जाओ और दो ने बोला होता पीछे जाओ, तो शायद आप आगे जाते लेकिन थोड़ी कम स्पीड में। So the whole idea of momentum optimization is कि अगर आपके प्रीवियस ग्रेडियंट्स आपको एक डायरेक्शन में मूव करवा रहे हैं तो फिर आप कॉन्फिडेंट होकर के तेज़ी से अपना स्पीड बढ़ा के उस डायरेक्शन में मूव करोगे। मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। मान लो आपने यहाँ से स्टार्ट किया और आपके पिछले चार अपडेट्स आपको इसी डायरेक्शन में मूव करने को बोल रहे हैं, तो फिर आप अपना स्पीड बढ़ा लोगे और आप बहुत तेज़ी से इस डायरेक्शन में मूव करोगे। इसको आप एक फिजिक्स एनालॉजी से भी समझ सकते हो कि आप एक ऐसे बॉल की तरह बिहेव करने लगते हो जो कि जैसे जैसे नीचे आ रहा है और ज़्यादा मोमेंटम गेन करता है। एंड इसीलिए इस एल्गोरिदम का नाम मोमेंटम है, क्योंकि अभी हम जो मैथमेटिक्स देखेंगे आप नोटिस करोगे कि वो काइंड ऑफ न्यूटोनियन फिजिक्स के हिसाब से जो मोमेंटम है उसकी तरह बिहेव करता है। ठीक है, मोमेंटम में फॉर्मूला जो होता है मोमेंटम का वो होता है मास टाइम्स वेलोसिटी। सिंस हमारे पास तो कोई मास है नहीं तो हम एक यूनिट मास मान लेते हैं और हम बेसिकली रिलाई करते हैं वेलोसिटी पे। हम एक वेलोसिटी का टर्म निकालते हैं और जो प्रीवियस वेलोसिटी है या फिर जो हिस्ट्री है हमारे अपडेट का, हम उसको यूज़ करते हैं टू बिल्ड मोमेंटम। अब ये सब क्या है थोड़ी देर में आपको समझ में आ जाएगा, बस आप पहले कोर आइडिया समझ लो। कोर आइडिया बस इतना है कि अगर आपके प्रीवियस ग्रेडियंट्स आपको एक डायरेक्शन में भेज रहे हैं सारे के सारे, तो आप कॉन्फिडेंट होके अपना स्पीड बढ़ा लोगे, तेज़ी से उस डायरेक्शन में मूव करोगे। एंड that is why कोई अगर आपसे पूछ ले कि what is the single most important benefit of using momentum optimization, it is speed. 99% times आपका जो मोमेंटम ऑप्टिमाइजेशन है या मोमेंटम विथ SGD है, it will be faster than normal SGD और बैच gradient descent. ठीक है, अब इतना अगर आपको समझ में आ गया तो अब हम सोचते हैं कि हम क्या मैथ्स लगा करके ये मोमेंटम को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं हमारे gradient descent एल्गोरिदम में। चलो गाइज, अब मैथमेटिकली डिस्कस करते हैं कि मोमेंटम को आप इम्प्लीमेंट कैसे करते हो। बहुत सिंपल है। हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था Exponentially Weighted Moving Average, यहाँ पर हम उसी का इस्तेमाल करते हैं। मोमेंटम एल्गोरिदम जो होता है ना, वो मोमेंटम एक्यूमुलेट कैसे करता है कि वो पास्ट के जितने ग्रेडियंट्स हैं उनका एक एक्सपोनेंशियली डीकेइंग मूविंग एवरेज लेकर के चलता है। मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। एक नॉर्मल gradient descent एल्गोरिदम में क्या होता है कि आप अपने वेट्स को अपडेट कैसे करते हो, using this formula, right? So बहुत ही सिंपल फार्मूला है। आप क्या कर रहे हो कि आप अगला टाइम स्टैम्प पे जो वेट होगा वो कैसे निकालते हो, current weight minus learning rate times the gradient of the loss function with respect to your weight, right? यहाँ पर आप क्या करते हो, मोमेंटम में, मोमेंटम में आप v बोल के एक टर्म लेते हो जिसको आप वेलोसिटी कंसिडर कर सकते हो, ठीक है। और आपका जो अब अपडेट होता है वो ये होता है, वेलोसिटी एट टाइम टी। आपने इसको रिप्लेस कर दिया विथ दिस टर्म। अब ये वी टी कैसे कैलकुलेट होता है, ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। आप वी टी कैलकुलेट करते हो using this formula, this is the formula. So आपने क्या किया, एक बीटा बोल के फैक्टर ले लिया, एक कांस्टेंट जिसका वैल्यू 0 से 1 के बीच में, जनरली ये 0.9 होता है, और आप वी टी माइनस वन निकाल रहे हो। वी टी माइनस वन क्या है, velocity at the previous step, और आप उसमें मल्टीप्लाई कर रहे हो करंट ग्रेडियंट, ऐड कर रहे हो learning rate times the current gradient at time t. So basically ये जो कंपोनेंट है ना, यही वो मोमेंटम वाला कंपोनेंट है, दिस इज द कंपोनेंट, ठीक है। क्योंकि वी टी माइनस वन निकालने के लिए फिर आपको वी टी माइनस टू की ज़रूरत है, मतलब velocity at time minus two, V two T minus two के लिए वी टी माइनस थ्री निकालना है, और ऐसे करते करते आप प्रीवियस जो सारी वेलोसिटीज़ हैं आप उसको यूज़ कर रहे हो, kind of history of velocity को, हिस्ट्री ऑफ पास्ट वेलोसिटी को you are using as momentum. और यही मेन फंडा है जो आपको वो एक्सेलरेशन प्रोवाइड करता है। अगर पास्ट के खूब सारे अपडेट्स में एक सेम डायरेक्शन में भेजा जा रहा है तो वो एड अप होगा और आपको स्पीड देगा। अब इस छोटे से चेंज से क्या होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक छोटा सा डायग्राम है स्क्रीन पे, ये है नॉर्मल SGD और ये है SGD with momentum जो हमने अभी पढ़ा है। You can see आपका जो एरर सरफेस है SGD उसको नेविगेट करते टाइम बहुत ही वर्टिकल डायरेक्शन के स्टेप्स बहुत ज़्यादा ले रहा है, जिसकी वजह से कन्वर्जेंस में टाइम लग रहा है, राइट। अब होगा क्या कि अगर आप मोमेंटम अप्लाई करोगे तो इस डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है वो बढ़ जाती है horizontal direction में, उसकी वजह से आपके जो स्टेप्स हैं ये थोड़े ऐसे होने लग जाते हैं, लाइक this, जैसा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो this is the biggest benefit of momentum. Although मैं आपको अभी और एग्जांपल्स दिखाऊंगा, बट अगर आप इस कॉन्टूर प्लॉट के थ्रू समझने की कोशिश करो तो ये जो zig-zag मोशन है इसको मिनिमाइज कर रहा है इन द vertical direction और horizontal direction में आपका मूवमेंट बढ़ा रहा है, जिसकी वजह से you are getting faster convergence. एक बार गाइस हम मोमेंटम में इस बीटा का रोल समझने की कोशिश करते हैं, because ये एक पैरामीटर है जिसको आप चेंज करके अलग-अलग टाइप का बिहेवियर इंड्यूस कर सकते हो। सबसे पहले let's answer this question कि अगर बीटा का वैल्यू ज़ीरो हो जाए तो क्या होगा। जैसे ही बीटा का वैल्यू ज़ीरो हो जाएगा ये पूरा टर्म ज़ीरो हो जाएगा और वीटी का वैल्यू हो जाएगा ये, और इसको अगर आप यहाँ पे रिप्लेस कर दो तो आपको मिलता है SGD. जो पहले होता था सेम वही चीज़ हो जाएगी, ये फॉर्मूला आ जाएगा और ये SGD का फॉर्मूला है। इसका मतलब जब बीटा ज़ीरो है तो momentum will act like normal SGD, ठीक है। सो बीटा को यहाँ पे डीकेइंग फैक्टर बोला जाता है because ये बीटा ही बता रहा है कि पास्ट की वेलोसिटीज कितने स्पीड में डीके हो रही हैं। मतलब जितनी पुरानी वेलोसिटी, मतलब there will be multiple updates, update one, update two, ऐसे करके मल्टीपल अपडेट्स होंगे। तो जब करंट अपडेट की बात हो रही है तो उसके लिए सबसे पहला वाला अपडेट का वैल्यू बहुत कम होगा, उससे थोड़ा ज़्यादा नेक्स्ट अपडेट, उससे थोड़ा ज़्यादा नेक्स्ट अपडेट। तो ये जो एक्सपोनेंशियली डीके हो रहा है वैल्यू, यही बीटा गवर्न करता है, ठीक है। सो ऐसा बोला जाता है कि आप ये जो एक्सपोनेंशियल एवरेज ले रहे हो ये one divided by one minus beta के बराबर होता है। सो अगर आपने पॉइंट नाइन ले रखा है तो it's as if आपका current velocity as in at time t will be equal to the average of past ten velocities, ठीक है, because one, one minus point nine, one by point one is equal to ten, ठीक है। तो ये बीटा ही डिसाइड कर रहा है कि पास्ट की वेलोसिटीज़ का कितना कंट्रीब्यूशन होगा मोमेंटम में, ठीक है। और जितनी पुरानी वेलोसिटीज़ होगी उसका इम्पैक्ट उतना कम होगा, जितनी रीसेंट वेलोसिटी होगी उसका इम्पैक्ट उतना ही ज़्यादा होगा। अब एक बार सोचो अगर बीटा का वैल्यू वन हो जाए तो क्या होगा वो मैं आपको दिखाता हूँ।
ये देखो गाइस, अगर बीटा का वैल्यू वन हो गया तो there will be no decay, और आपका ये जो एल्गोरिदम है, ये जो बॉल है, वो एरर सरफेस पे बिल्कुल ऐसे ही घूमते रह जाएगी because there is no friction involve. तो ये काइंड ऑफ एक डायनेमिक इक्विलिब्रियम आ जाएगा। तो again it is not desired, that is why beta का जो वैल्यू है वो जनरली पॉइंट नाइन या पॉइंट नाइन नाइन या फिर पॉइंट फाइव इतने में ही जनरली आप फ्लक्चुएट करते हो। जीरो नहीं करते क्योंकि SGD बन जाएगा, और वन भी नहीं करते क्योंकि there will be no decay और वो एक काइंड ऑफ डायनेमिक इक्विलिब्रियम में फंस के रह सकता है। तो गाइज नेक्स्ट मुझे आपके साथ डिस्कस करना है कि मोमेंटम ऑप्टिमाइजेशन जो अप्रोच है उसकी परेशानी क्या है, इसका प्रॉब्लम क्या है। बट वो डिस्कस करने के पहले मैं आपको जो मोमेंटम के दो सबसे बड़े बेनिफिट्स हैं वो दिखाना चाहता हूँ और वो आपके स्क्रीन पर है। अ, यहाँ पर आप दो बॉल्स देख रहे हो जो कि एक एरर सरफेस के ऊपर फ्लोट कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो ब्लू वाला जो बॉल है ये gradient descent है, वेनिला gradient descent, और जो पर्पल बॉल है वो है आपका मोमेंटम, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दो बेनिफिट्स दिखाई देंगे। पहला बेनिफिट आपको क्लियरली दिखाई देगा that momentum is faster. Notice करना, जब ऊपर से दोनों बॉल छूट रही है तो ब्लू वाला बॉल एक्चुअली कांस्टेंट स्पीड पे नीचे आ रहा है, वेयर एज जो पर्पल वाला बॉल है वो जैसे जैसे नीचे आ रहा है वो स्पीड गेन कर रहा है, ठीक है, और पहले पहुँच रहा है, राइट। तो जो पहला पॉइंट है जिसकी वजह से मोमेंटम को यूज किया जाता है वो है एक्सेलरेशन, फास्टर स्पीड, जल्दी ट्रेनिंग का सोल्यूशन आपको मिलता है, तो वो आपको दिख रहा है। दूसरा बहुत बड़ा जो एक चीज आपको दिख रही होगी इस इमेज में वो ये है कि लोकल मिनिमा एस्केप कर जाता है मोमेंटम। You can see यहाँ पे दो गड्ढे हैं, छोटा गड्ढा रिप्रेजेंट्स लोकल मिनिमा, बड़ा गड्ढा रिप्रेजेंट्स ग्लोबल मिनिमा, और आपको ग्लोबल मिनिमा तक पहुँचना है। एंड you can see कि ब्लू वाला बॉल जब उस छोटे गड्ढे में आया तो वहीं पे फंस के रह गया, उससे बाहर नहीं निकल पाया because उसके पास वो स्पीड नहीं था उससे निकलने का। वेयर एज अगर आप मोमेंटम की बात करो तो मोमेंटम के पास मोमेंटम है जिसकी वजह से वो उस छोटे से गड्ढे से निकल गया और फिर ग्लोबल मिनिमा में जाके घुस गया। अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम आपको शायद दिखाई देगी कि मोमेंटम का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है, जो सबसे बड़ा एडवांटेज है, वही कभी-कभी उसका डिसएडवांटेज बन जाता है। एक बार नोटिस करना, जब पर्पल बॉल बड़े वाले गड्ढे में घुस रही है तो सीधे जाके रुक नहीं रही है। देखो एक बार, वो टू एंड फ्रो मोशन कर रही है because उसके पास मोमेंटम है, एंड because DK factor की वजह से आपका वेलोसिटीज घट रही हैं, तो इवेंचुअली जाके वो सेटल डाउन हो रहा है। बट सेटल डाउन होने के पहले वो थोड़ा टाइम ले रहा है, इधर उधर करके।
तो इसकी वजह से थोड़ा सा स्लो हो जाता है मोमेंटम अब ऑप्टिमम सॉल्यूशन तक पहुंचने के लिए, ऑल्दो वो gradient descent से फास्ट रहेगा, बट आगे हम जो एल्गोरिदम्स पढ़ेंगे उसके कंपैरिजन में थोड़ा सा वीक पड़ जाता है बिकॉज ऑफ दिस बिहेवियर कि वो जा करके ऑसिलेट करने लगता है। यही इसका सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। ये मैं आपको एक और दूसरे ग्राफ के थ्रू दिखाता हूँ।
अब ये वाला एरर सरफेस देखते हैं, आ, जो कि कुछ ऐसा दिखाई देता है थ्री डी में। सो ये इस तरीके से हाई है सरफेस, ऊपर है, और जो मिनिमा है वो यहाँ पर है, ये गड्ढा है, यहाँ पहुँचना है हमें, ठीक है। उसी का कॉन्टूर यहाँ पर है। अब आप जब मोमेंटम अप्लाई करोगे ना तो मोमेंटम बहुत तेज़ी से आएगा, यहाँ तक पहुँचेगा, बट वो इतना स्पीड में होगा कि वो क्रॉस कर जाएगा इसको और ऊपर आ जाएगा और फिर वापस नीचे जाएगा, फिर इस तरीके के मूवमेंट करके वो जाके फाइनली रुकेगा। सो बेसिकली इन ऑसिलेशंस में काफ़ी टाइम वेस्ट हो जाता है, जिसकी वजह से मोमेंटम सबसे फास्टेस्ट ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक नहीं बन पाता। This is the biggest flaw with momentum कि जब मोमेंटम गेन होता है तो वो कई बार ऑप्टिमम सॉल्यूशन को क्रॉस कर जाता है और फिर ऑसिलेशंस लेते हुए, क्योंकि हमारे पास एक डी के फैक्टर है जनरली पॉइंट नाइन का, तो धीरे-धीरे पुरानी वेलोसिटीज़ को भूलने लगता है। रीसेंट वेलोसिटीज़ सिंस कम है तो फिर वो इवेंचुअली जा कर के सही जगह पे रुक जाता है। तो that is how momentum works. और अगर आपसे कोई पूछ ले कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, तो मोमेंटम की सबसे बड़ी प्रॉब्लम मोमेंटम है।
तो गाइज एट द एंड ये जो सारे के सारे ऑप्टिमाइजेशन एल्गोरिदम्स हैं ना, इनका फील आपको पता होना चाहिए, इनका इंट्यूशन आपको पता होना चाहिए। And that is why video ख़त्म करने के पहले मैं आपको ये बहुत बढ़िया विजुअलाइजेशन टूल दिखाना चाहता हूँ, जो कि एक वेब बेस्ड विजुअलाइजेशन टूल है। uh, यहाँ पर you can see there is a contour plot with two minimas. ये आपका ग्लोबल मिनिमा है, ये आपका लोकल मिनिमा है, ऑल्दो दोनों मुझे कंपेरेबल साइज के ही लग रहे हैं। बट यहाँ पर आप क्या कर सकते हो कि किसी भी पॉइंट पे इस पूरे सरफेस में क्लिक करके आप देख सकते हो कि आपके अलग-अलग ऑप्टिमाइजेशन एल्गोरिदम्स कैसा बिहेव करते हैं। सो, मैं आपको SGD और मोमेंटम के बीच में कंपैरिजन दिखा रहा हूँ। ऑल्दो मुझे जितना लग रहा है, uh, SGD नहीं है यहाँ पे, बैच gradient descent है, बट जो भी है आपको मोमेंटम के ऊपर ज़्यादा फोकस करना है। सो, आपने कहीं भी क्लिक किया एंड यू कैन सी जो ब्लू वाली लाइन है ये मोमेंटम है और जो ब्लैक वाली लाइन है वो SGD है। सो यू कैन सी किस तरीके से ट्रैवर्स कर रहा है इस पूरे टेरेन को। लेट्स से अगर आप यहाँ से स्टार्ट करो तो यू कैन सी, uh, ये वही ऑसिलेशंस है जिसके बारे में मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि लोकल मिनिमा तक पहुंचने के पहले मोमेंटम क्या करेगा कि वो ऑसिलेट करेगा और फिर इवेंचुअली जब उसका वेलोसिटी डाई आउट करता है तब वो जाकर के रुकेगा। ठीक है, मैं आपको अलग-अलग पॉइंट से करके दिखा रहा हूँ, ऑल्दो इस चीज़ का कोड मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा।
And more than anything it's very satisfying. इस पूरे एल्गोरिदम को काम करता हुआ देखना बहुत ही एक अच्छी फीलिंग देता है। सो, uh, आपको भी जब ये टूल मिले तो आप ट्राई आउट करना। You can see momentum आगे चला गया और फिर पीछे आया, फिर पीछे आया और ऐसे ऑसिलेट करते करते यहाँ पे रुका। शायद इस एंगल पे ज़्यादा बेटर समझ में आए। ये देखो, सी सी, ठीक है। तो इसके साथ आप थोड़ा खेलो, काफ़ी मज़ेदार है ये, और थोड़ा इंट्यूशन अपना बिल्ड करो।
So that was the video guys. I hope आपको पसंद आया और आपको momentum with, uh, SGD with momentum जो हमारा ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक है वो समझ पाए आप। Uh, अगर आप ये सही से समझ पाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आगे हम इसको आगे फिर से यूज़ करेंगे दूसरे ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स में। So that's it from my side. Uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।